नमश्कार यूफ्टी न्यूज 24 में सुवाथ की बड़ी खबर फतेपुर से आ रही है जहां लेखपाल के उपर रिश्वत लेने का आरोप लगाये गया है लेखपाल ने खसरा बनाने के लिए यूवक से 1000 रुपे लिया जिसका आडियो सोशल मीडिया पर जम कर वाइरल हो रहा है यूवक से फोन पर बात पैसे की हो रही है आप भी सुने आज बारी सोई रहे नहीं तो आना रहा अच्छेत्री के तरफ आज शुक्रवार का आज शुक्रवार को लेलों यह पूछ रहा है कि आप पैसन का तो करें कि आप पांसो दिनों जाने के बतावते हों कि एक दिने के अरे यार खसरा हो सब ने शुल थोड़े बनते हैं आप आज बाए आज आज बार पूछो के गाय की बात को आप यह बात हो जाने की दिनों बन जाए तो अरे आओ यार बीस बार तुम पांसो बार तो पांसो मैसेज कर चुकिए अब इसके बाद भी मंगल सुक्करम लोग बैटते हैं आओ राके से भी बात हुई तो था ही आज ज देखो यार यह घर की खेती नहीं है ठीक है यह खसरा खतो नहीं सुल्क नहीं बलता है तुमको उस दिन भी बताय थे आज फिर बता रहा है तो सुना आपने यह मामला फतेपुर जनपर के बिंदिकी तहसिल के मिराई गाउं के इस्थाने लेख पाल का बताय जा रहा है लेख पाल के उपर कारवाई की मांकी है युवक ने बताया कि ऐसे प्रश्टचार लेख पाल के उपर कड़ी कारवाई की जाये ताकि किसी अने लोगों के साथ ऐसी घटना ना हो सके क्या जिम्मेदार जनपत के आलाधिकारीं से पीडित को नय मिलेगा या फिर मामले में परदा डाल दिया जाएगा हालाकि इस समझ में उपजिला दिकारी बिन्दिकी से बात की गई तो उन्होंने बताया कि मामला संग्यान में है और विभागे जांच की जा रही है जांच पूरी होने पर कड़ी कारवाई की जाएगी मैं ग्राम अपोच्ट मिराई का मूल निवाशे हूं लेटपाल अतुल और अमन्य द्वारा खसरा बनाने के लिए हमसे जबरन रिसुवत के तौर पे 2600 की मान की गई थी जिसके तहट फिर हमसे 1900 की मान की गई और 1000 लेके हमसे हमारा खसरा हमें बनाया गया और उसके की भी काफी मिली कि हम मंत्री जी के रिष्टेदार हैं और हमारी बहुत पहुंच है हमारा कोई कुछ नहीं उखाड सकता तर हमसे ही चालते हैं सर कि यह हमारे साथ जो हुआ और किसी और के साथ ना हो इसके लिए इनके खिलाप सक्त सक्त कारवाई की जाए UFT News 24 के लिए राजिश कौतम की रिपॉर्ट